मैं आईना हूँ दिखाऊंगा दाग चेहरों के जिसे बुरा लगे वो सामने से हट जाए कॉंग्रेस मुक्त भारत का नारा लगाने वाले प्रधान मंत्री जी अपनी पत्राई आखों से किंग कर्तब विमूड होकर समीख्षा में लगे हुए हैं कि आखिर कसर कहां रह गई भाषाई मर्यादा को तार-तार किया गया एक पूरी कौम को घुस पैठिया पुकारा गया मचली मंगल तूत्र भैंस से होते हुए मुझरा जैसे शब्दों से भाषनों को सजाया गया जनता ने दिखा दिया कि दर्द की हद से गुजारे तो सभी जाएंगे दर्द की हद से गुजारे तो सभी जाएंगे तैरें या डूबें किनारे तो सभी जाएंगे कोई कितनी भी बुलंदी पे चला जाए मगर आसमानों से उतारे तो सभी जाएंगे और देश को बताया जा रहा है कि अमरित काल आया है। कभी कभी मेरा मन करता है कि मनीपुर में निर्वस्त्र करके घुमाई गई बेटियों से पूछूं कि अमरित काल आया है या नहीं आया है। बेशा भेजूं और उससे पूछूं कि आया हुआ अम्रितकाल तुम्हें दिख रहा है या नहीं दिख रहा है और देश को बताया जा रहा है कि अम्रितकाल आया है मैं आईना हूँ दिखाऊंगा दाग चेहरों के जिसे बुरा लगे वो सामने से हट जाए सभापती मोहदें दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र का महापर्व चुनाव गुजर चुका है कॉंग्रेस मुक्त भारत का नारा लगाने वाले प्रधान मंत्री जी अपनी पत्राई आखों से किंग कर्तब वे विमूड होकर समीक्षा में लगे हुए हैं कि आखिर कसर कहां रह गई सभापती मोहदे सारे प्रहसन किये गए भाषाई मर्यादा को तार-तार किया गया एक पूरी कौम को घुस पैठिया पुकारा गया मचली मंगल सूत्र भैंस से होते हुए मुझरा जैसे शब्दों से भाषनों को सजाया गया चुने हुए मुख्यमंत्रियों को जेल भेजा गया महरास्टा में राजनेतिक दलों को तोड़ा गया उनके सिंबल छीने गए चाहे वो शूसेना हो चाहे वो NCP हो विपक्ष के सबसे बड़े दल के बैंक एकाउंट को फ्रीज किया गया उसके बाद मोधी सरकार चुनाओ लड़ने के लिए जनता के दर्बार में गई लेकिन वाहरी जनता जनता ने दिखा दिया के दर्द की हद से गुजारे तो सभी जाएंगे तैरें या डूबें किनारे तो सभी जाएंगे कोई कितनी भी बुलंदी पे चला जाए मगर आसमानों से उतारे तो सभी जाएंगे जनता ने दिखा दिया इस देश की मैं महा महिम रास्टपती महोदया के भाशन पर चर्चा करने के लिए अभी भाशन पर चर्चा करने के लिए यहां खड़ा हुआ सरकारी भाशन की मजबूरिया होती है सरकार की तारीफ करनी पड़ती है लेकिन जिस एक शब्द के इर्दगिर्द पुरा भाशन बुना गया था वो था अम्रितकाल सभापती महोदै छात्र नौकरी मांगने पर लाठियां खा रहे हैं दो जून की रोटी मुहाल है पेपर लीक ने लाखों छात्रों का भविश्य चौपट कर दिया है और देश को बताया जा रहा है कि अम्रितकाल आया है कभी-कभी मेरा मन करता है कि मनीपुर में निर्वस्तर करके घुमाई गई बेटियों से पूछूं कि अम्रितकाल आया है या नहीं आया है कभी कभी मेरा मन करता है सभापती महोदे कि देश के लिए ओलंपिक लाने वाली बेटियां जो इसी जंतर मंतर पर घसीटी गई उनसे पूछूं कि अम्रितकाल आया है कि नहीं आया है कभी कभी मेरा मन करता है कि रात के दो बजे बिना परिवार की मर्जी के हाथरस में बिटिया जो बलतकृत थी, उसको स्वर्ग में संदेशा भेजूं और उससे पूछूं कि आया हुआ अमृतकाल तुम्हें दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। कभी-कभी मन करता है कि मैं बिल्कीस मां से पूछूं कि देश में आया अमरित काल तुम्हें दिख रहा है या नहीं दिख रहा है कभी-कभी मन करता है कि इत के कपड़े खरीद कर लोट रहे 17 साल के हाफिज जुनायत से पूछूं जिसे बल्लब गड़ में ट्रेन में लिंच करके मार दिया गया कि अमरित काल आय है या नहीं आया है कभी-कभी मन करता है नजीब की मां से पूछूं कभी-कभी मन करता है कि तवरेज अंसारी की बिदवा से पूछूं कभी-कभी मन करता है कि सहारनपूर के उन तीन बच्चों से पूछूं जिनने 36 गड़ में लिंच करके मार दिया गया सभापती महोदे कभी-कभी मन करता है कि मैं गुजराद के चिखोदरा में क्रिकेट मैदान में लिंच करके मार दिया गया सलमान बोरा के परिवार से पूछू कि अम्रित काल आया है या नहीं आया है कभी-कभी मन करता है कि मैं अलीगड के औरंगजेव उर्फरीद से पूछूं जिसे लिंच करके मार दिया गया और बाद में उसी मृतक के उपर डखेदी का मुकदमा काइम किया गया सभापती महोदय ये कैसा अमरितकाल है जिसके अविभाशन में स्वास्त पर सिर्फ आधे मिनिट पर चर्चा हुई कैंसर के मरीज दिन बदिन बढ़ रहे हैं हार्ट अटेक से हसते खेलते बच्चे जान गवा रहे हैं कभी क्रिकेट के मैदान में कभी जिम में और इस सरकार के पास स्वास्त पर बात करने के लिए आधा मिनिट है सभापती महोदय कोविड वैक्सीन को लेकर के लंदन की अदालत से जो तथ देश के सामने आए हैं उन्होंने भै फैला रखा है कॉंग्रेस की सरकारों ने भी चेचक, पोलियो और प्लेग जैसी महामारियों के टीके लगवाए लेकिन न तो कभी सर्टीफिकेट पर अपना फोटो छपवाया और न कभी उसके नाम पर ओट मांगे कॉंग्रेस की सरकारों ने ये किया है लेकिन इन सरकारों ने क्या किया है मोदी जी ने क्या किया है कि राजनेतिक दलों को तोड़ा और तोड़ करके चुनाओ लड़े और चुनाओ लड़ने के बाद भी आशातीत सफलता प्राप्त नहीं हुई है सभापती महोदे अंत में एक मिनिट आपसे लूगा आजए पहुत सारे सभापती महोदे में अंत में यही कहना चाहता हूं कि चुनाव समाथ उचुके हैं, सरकार बन चुकी है लेकिन मुझे इस देश के पुरधान मंत्री जी से यह कहना है कि आप नारे लगाते थे सबका साथ, सबका विकार